अब यह दॉटर्स टेल पंग तो हमारी यह फिल्म है बेटियों के पर अथारित है हर्याना की बैगरॉंड पर अथारित है जैसे हर्याना में वो इसलिह कहाते हैं बेटियों का एहमित नहीं दी जाती है बेटे को कोको भी मार दिया जाता है और बेटों को ज्यादा अहमेद दी जाती है हमने इस फिल्म में ये दिखाया है कि बेटियां भी जो हैं किसी तरह से बेटों से कम नहीं है जो बेटे कर सकते हैं उससे बढ़के बेटियां कर सकती है मैं बेसिकली अर्याना से हूँ और जिस जिला कुरुक्षेतर से हूँ जहां महाबारत के लड़ाई हुए की तका पुदेश दिया गया उस दर्थी में ज्यादा तर देखा है कि आज से कुछ चार सल पहले हंडर्ड में से 64 की रेशो थी अनुपात के लिड़कियों के बजाओ बेटी बढ़ा हो वो पानीपत से दिया था जब पानीपत में उन्होंने नादा दिया तो हमने तबी भी सोचा था कि फिल्म मनाते हैं तीन सान पर ने इसकी कहानी लिखी थी फिर मेरी इन से मुलाकात होई तो मैंने इनको बोला स्टार्ट करते हैं कई उपर फंड के पीछे 64 की रेशो थी आज 95 रेशो हो चुकी है कुरुक शिदर डिस्टिक में जो लोगों में वेनस जागा है मोदी जी की बात को माना है तो हमने यह उसी समय निने कर लिया कि हम यह फिल्म बनाएं तब हम दोनों मिले स्टोरी पे काम दोबारा हुआ फिर्म ने जो जो मतल हुझने थे कहिए कि दादा का रोल से पांडे जी करेंगे मागर और निशी पएज़ी करेंगी और फादर का रोल जो है मयल बूछ ने किया इसी तरह तरह जो फिल्म का निर्माड़ हुआ फिल्म बनने के हम अवा लगता हिए ८धिय की बेटियों को सुपूरी तरह से करेक्टर है सुर्भी ककट बड़ी बेटी पनी है पत्रकार आज़ार है और दूसरी बेटी है रागने दिख्षित जो कि एक लॉयर है और तीसरी बेटी है स्टेफी बिटेल जो करी हिरोई बनना जाती है हमने फिल्म में ये दिखाया है कि कैसे उनकी मान आपने बेटी एटी कि तीनों बेटियां अपने अपने फिल्ड में कैसे सक्सेस हो यह हमारी फिल्म की थीम है पर फिल्म को लेकर हमें बहुत उमीद है कि लोग इससे जुरूर जुडेंगे और जो मोदी जी का मिशन है बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ अगर हम इस मिशन में अपना एक परसंट अपने फिल्म के दुरू तो यह बहुत बड़ा गाम होगा देश के लिए और हम सबी से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो भी इस फिल्म का हिस्सा बने और मोदी जी के बेटी बढ़ाओ बेटी बढ़ाओ का मिशन में काम जागी ते हैं सत्रा नुमंबर को यह फिल्म देश के सभी सिर्णा गरों में रिलीज होने जा रही है यह हमने इस देश की बेटियों के लिए उन लोगों के लिए बनाई है जो जिनकी सोच अपने बेटियों के प्रती अच्छी नहीं है अगर वो यह इस फिल्म को एक पर दिल से देखें अपने बेटी के साथ देखेंगे बहु के साथ देखेंगे तो उनकी सोच भी बदलेगी और वो उन देश की बेटियों को लिए एक अच्छा होगा कि वो हमारी तरह खुद इस इस मिशन में जुडेंगे चाहिए वो सर पंच हो ग्राम नचाते हो कोई भी संस्ता भी है वो अच्छा है यह जो पंक टेल अफ डाटर्ज जो है यह एक इस परिवार के मेरी पोतियों की उनकी जिंदगी की उड़ान है यह और पंक जो है वो इस तरह से एक सिंबॉलिक है कि हर इंसान के जीवन में उसको पंक तो मिलते हैं लेकिन जिस तरह से हमारा समाज है उसमें कई पंक बच्वन में ही काड़ दिये जाते हैं पंक कतर दिये जाते हैं ताकि उड़ान न भर सके कोई तो उस तरह से यह सिंबॉलिक है और क्योंकि यह बेटियों के पॉइंट अफ यू से है यह सारी कहानी और वो किस तरह से समाज में अपनी ही महनत से वो अपने पंक दोबा सिंबल है इसका पंक टाइटल का बाकि जहां तक मेरे करेक्टर का सवाल है मेरे करेक्टरिस में एक दादा का करेक्टर है जो मेरे बेटी की तीन बेटियां है दो बेटियां हो चुकी होती है तीसरी बेटी के मैं फेवर में नहीं होता हूँ दादा कहता है कि दो बेटियां हो गई हैं वह काफी हैं अभी यह तीसरी बेटी की बिल्कुल जरूरत नहीं है और मुझे एक बेटा चाहिए चाहिए कुछ भी हो जाए क्योंकि मेरा वंच जो है मेरा जो है पोता ही जला पाएगा तो यह लड़कियां जो हैं वो उसमें तो बहू रिवोल्ड करती है वो कहत करती है और कैसे अपने मकसद में वो लोग कामयाब होते हैं यह कहनी का वो है क्योंकि इसके बीच का कंटेंट बताऊंगा तो उसका मज़ा चला जाएगा लेकिन आखिर में वो तीनों बेटियां और बहू हमारी जीच जाती है और जो दादा है वो उनके पास जाकर अपनी प्रूव करती है अपनी अपने पर खड़ी होती है अपने आपको प्रूव करती है समाज में अपनी जगह पनाती है, अपनी मा का नाम रौशन करती हैं, और पिर कैसे अपना वर्क और परसनल लाइफ ये प्रोफेशनल और परसनल लाइफ को दोनों को बैलेंस करके आगे चलती हैं, ये बात आप समाज को समझनी बहुत ज़रूरी है, तो सिर्फ बेटा आपक को सपोर्ट करती हैं, और एक पामिली को आगे लेकर जा सके। अच्छे करती हैं, सो हमेशा कहते थे आप एक प्रोड़ीटी हमशे कम से कम अपनी बराबरी का समझों, रहा भी भी बराबरी की हैं, मतलब तो मैसे ब्लिटिकली बात नहीं कर रही हूं लेकिन अभी भी भी ब चला सके, बना सके, we are capable and enough and independent enough. तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि मुझे इस फिल्म को सपोर्ट करने का मुझा मिला और जब मैं सरसे इस कहानी के बारे में सुन रही थी, मैं सच में देखना चाहती हूँ, I'm waiting for this film. अई रख सर्शा आची कि आपने विटी शुना उप एक सिर्वा सुचा अपने बेटी कि बीटे जाले हैं। नहीं ने, बेटों के बहुलना शेखने हैं misin? देखो क्या है कि बेटे की अपनी जगे रहेगी बेटियों की अपनी जगे रहेगी नéliorी के बग़र चाए बेटी हो यूब वे एक नारी के बग़र हई लोगी नहीं сपता वही उतपत्ती की श्रौच है तो नारी को तो वैसे ही समाने देना चाहिए हर हर हहलगी हम यह कहीं नहीं सकते कि आदमी जो है वो नारी से बड़ा है और यह वो क्योंकि नारी के बगार आदमी है ही नहीं तो इसलिए बेटे को हम कहीं भूते जा रहे हैं ऐसा है ही नहीं बेटा कभी बूलाने जाएगा बेटी भी कभी नहीं भूली जाएगी दोनों की बराबरी जो है वो ऐसा है कि दोनों को समाज में बराबर स्थान मिलना चाहिए हम अगर यह समझाएं कि बेटियां कब जो है और बेटा जो है वो बलशाली है यह सोच गलत है या बेटा ही सब कुछ कर सकता बेटियां नहीं काम आएंगी या बेटे ही हमारे काम आएंगे बेटियां नहीं आएंगे यह जो एक लोगों की धारणा है यह गलत है इसको कहीं सो धारणा है इसमें किसी को अगर हम शिक्षित कर रहे हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि बेटों को हम शिक्षित नहीं करना चाहते हैं दोनों को बराबर ही चलना होगा, कंदे से कंदा मिला कर इस समाज में आगे बढ़ना होगा. इस बारे में मैं भी एक बात कहूंगी, कि हमारे समाज में देवियों को बहुत इज़त दी जाती है, लेकिन लड़कियों को उतने importance नहीं मिलती, लड़कों को बहुत इंपॉर्टमस मिले, अब जब लड़कियों को धिरे दिरे importance मिलना शुरू होगा, तो लड़कों पर इन्सेक्यूरीटी तो होगी, प्लीज दिल पे मतलबाद से परापरी के हो रही है। यहां पर कोई यह नहीं कह रहा है कि लड़कों को कम इंपॉर्टन्स देनी चाहिए। वहां भी तो नहीं होुड़ कि इंपॉर्टन्स दी चाहिए। क्या होता है अभी आफ्टर शो लाइक ता इतना स्ट्रॉंग कारेक्टर करने के बाद में हम वेटिंग फॉर सम्थिंग जो उसकी टक्कर का हो हाँ है कुछ पाइप बाइन देखे हांगे क्या वोकाउट करता है क्यों देखे क्योंकि एक नया एटेम्ट है बनती सेम सब्वेक्ट से बहुत सी चीज़ें बनती है कहानियां कहीं समाज से जुड़ी कहानियां और समाज से जुड़ी समस्यां तो बड़ी कॉमन होती है और सबको पता ही होती है वो क्या समस्यां हैं लेकिन किस तरह से एक कहानी पिरोई गई है किस तरह से उस कहानी में एक नवीनता दी गई है किस तरह से उस कहानी में ग्रामा दिया गया है तो वो एक जो जिसे कहते हैं कि complete कहानी है और एक नया प्रयास है लोगों का तो मैं समझता हूँ कि दर्शक उसे देखें और वही जज़ कर पाएंगे कि यह जो attempt है यह सही है या गलत है या कहां तक कामियाब हुआ successful रहा है यह तो दर्शक की तै करें हाथ दूखने लगड़ा है वाई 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 वाई